Hello people, a very warm welcome to Concise Classes. So student, आज आपका लेक्चर 11 है और आज हम बात करेंगे जितने भी वन वर्ड सब्सटीट्यूशंस हैं of letter E from the respective book that is MB publications one word substitution. तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला वर्ड है स्टूडेंट आपका ईव्सड्रॉपर। ईव्सड्रॉपर उस व्यक्ति को कहा जाता है जो सीक्रेटली किसी और की बातें सुनता है। ओके, इसेंट्रिक का मतलब होता है बहुत ज़्यादा स्ट्रेंज या फिर अनयूजुअल बिहेवियर करना, ठीक है। इकोनॉमिकल का मतलब होता है जो अपने पैसे को लेके, टाइम को लेके बहुत ज़्यादा केयरफुल होता है। बेसिकली वो वेस्टेज को अवॉइड करता है, चाहे वो वेस्टेज टाइम का हो या फिर पैसे का। नेक्स्ट है एडिबल, जिसे खाया जा सकता है। ईफेस का मतलब होता है स्टूडेंट वाइप आउट कर देना, मिटा देना। एफेमिनेट का मतलब होता है एक ऐसा मैन जो वुमनली ट्रेट शो करता है, जो वुमन की तरह हरकतें करता है, ठीक है। एफ्लुएंट का मतलब होता है जो इंडस्ट्रियल वेस्ट होता है लिक्विड फॉर्म में, ठीक है, उसे हम एफ्लुएंस कहते हैं। एगैलिटेरियन का मतलब होता है एक ऐसा सिस्टम जहाँ पे हर किसी को इक्वल माना जाता है। ईगोइस्ट एंड ईगोटिस्ट, देखिए ये दोनों वर्ड एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं, लेकिन बहुत ही थिन लाइन का डिफरेंस है कि जो ईगोइस्ट होता है ना, वो ऐसा व्यक्ति होता है स्टूडेंट जो हर चीज़ में मैं पहले रखता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा सेल्फिश होता है, वो हर सिचुएशन को अपने बेनिफिट के अकॉर्डिंग देखेगा। ऑन the other hand जो ईगोटिस्ट होता है वो बहुत ज़्यादा बोस्टफुल होता है, बहुत ज़्यादा ब्रैगिंग करता है, ठीक है। वो क्या काम करेगा, अपने अचीवमेंट्स के बारे में, अपने अकॉम्प्लिशमेंट्स के बारे में हर किसी को बताता रहेगा। उसे लगेगा कि वही यूनिवर्स का सेंटर है, वो है तो सब कुछ है, उसके बिना कुछ नहीं, ठीक है। बहुत ही थिन लाइन का डिफरेंस है दोनों वर्ड्स में, लेकिन ये एक दूसरे के सिनोनिम्स माने जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है एलिजी। When कोई व्यक्ति मर जाता है तो जो सॉन्ग गाया जाता है उसे हम एलिजी कहते हैं। Next is eligible, when you are qualified for something, right. Elocution का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, एक स्किल जब आप एक्सप्रेसिव स्पीच देते हैं, ठीक है। Then we have elixir. Elixir का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, एक मैजिकल पोशन जिसे आप अमृत भी कहते हैं। ओके, इल्यूसिडेट का मतलब क्या होता है, कोई भी डिफिकल्ट चीज़ को एक्सप्लेन करना। इल्यूट का मतलब क्या होता है, पकड़ में आने से बच जाना, जब आप भाग जाते हैं, ठीक है, एब्सकॉन्ड हो जाना। इमांसिपेशन का मतलब क्या होता है, किसी को सेट फ्री कर देना, ठीक है, किसी भी रिस्ट्रिक्शन से किसी को एकदम फ्री कर देना। ओके, एम्बेकमेंट का मतलब क्या होता है, एक वॉल बिल्ड की जाती है सो that किसी भी रीजन को बचाया बचाया जा सके फ्लड से। ओके, एम्बेजलमेंट का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, कि जब मनी को धोखेधड़ी से you know अपने कंट्रोल में किया जाता है, basically misappropriation of money. Misappropriation का मतलब क्या होता है कि आप किसी को डिसीव करके उसका पैसा, उसकी प्रॉपर्टी अपने कंट्रोल में ले लेते हैं। ओके, एम्बेलिश, ये वर्ड रह गया है। एम्बेलिश का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को ऑर्नेट करना, सजाना, अडोन करना, ठीक है। Next we have emblazon. Emblazon का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, जब आप किसी चीज़ पे कोई चीज़ इंस्क्राइब करते हैं, लिखते हैं, ठीक है। कॉन्स्पिकुअसली का मतलब होता है क्लियरली। नेक्स्ट है स्टूडेंट एम्ब्रॉयल। जब आप किसी डिफिकल्ट सिचुएशन या फिर आर्ग्यूमेंट में इन्वॉल्व हो जाते हैं उसे हम कहते हैं embroil. Next is emeritus. Emeritus का मतलब होता है कोई भी ऐसा व्यक्ति जो अपनी सर्विस से ऑनरेबली डिस्चार्ज होता है। इमेरिटस एमिग्रेंट एमिग्रेंट का मतलब क्या होता है? जब कोई व्यक्ति किसी दूसरी कंट्री में रहने के लिए जाता है ओके एमिनेंट का मतलब होता है बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट पर्सनैलिटी बहुत ज़्यादा फेमस पर्सनैलिटी एमिस्ट्री का मतलब one who goes for a secret official mission next word है स्टूडेंट आपका एम्पैथी एम्पैथी का मतलब होता है जब आप किसी की फीलिंग को अपना समझ के फील करते हैं, ठीक है ना? एम्यूलेट का मतलब होता है स्टूडेंट कि किसी को फॉलो करना बाय इमिटेशन ठीक है? नेक्स्ट है इंसाइक्लोपीडिया एक ऐसी बुक जिसमें हर चीज़ की इंफॉर्मेशन होती है। एंडेमिक का मतलब क्या होता है? एक स्पेसिफाइड एरिया या रीजन में जो जो डिजीज़ हिट करती है, उसे हम एंडेमिक कहते हैं। नेक्स्ट इज़ एंडोथर्मिक एंडोथर्मिक का मतलब क्या होता है? अब्जॉर्प्शन ऑफ हीट और एक्सोथर्मिक क्या होता है? Liberation of heat right enduring का मतलब होता है जो बहुत लंबे समय तक लास्ट कर सकती है। एनगल्फ का मतलब होता है स्टूडेंट किसी चीज़ को चारों तरफ से सराउंड कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है आपका एनवी एनवी का मतलब क्या होता है स्टूडेंट जब आप बहुत ज़्यादा you know बोर्ड फील करते हो, बहुत ज़्यादा उदास फील करते हो क्योंकि आपके पास कोई ऑक्यूपेशन नहीं है मेंटल वेरीनेस ठीक है? जब आप मेंटली बहुत ज़्यादा रिटार्ड हो जाते हो, उसे हम मेंटल वेरीनेस कहते हैं। नेक्स्ट है एनरोल एनरोल का मतलब क्या होता है? ऑफिशियली रजिस्टर कर लेना ओके एंथ्राल का मतलब क्या होता है? जब आप किसी चीज़ की तरफ अट्रैक्टेड हो जाते हो। ऑन्टरप्रेन्योर क्या होता है स्टूडेंट ये एक बिजनेसमैन होता है, ठीक है, जो अपना एक स्टार्टअप सेटअप करता है। एंड देन उसे आगे बढ़ाता है। वेरी इजी वर्ड इनंसिएट का मतलब क्या होता है स्टूडेंट कि किसी भी थ्योरी को या फिर प्रोपोजिशन को डेफिनेट टर्म्स या फिर क्लियरली उसे स्पष्ट रूप से बताना, ठीक है? एपिक्योर या फिर एपिक्यूरियन मतलब one who is given to pleasure of the flesh okay very easy word next है स्टूडेंट आपका एपिडेमिक एपिडेमिक क्या होता है स्टूडेंट एक ऐसा डिजीज़ जो लार्ज ग्रुप ऑफ पीपल को अफेक्ट करता है, महामारी जिसे कहते हैं, ठीक है? नेक्स्ट इज एपिडर्मिस एपिडर्मिस क्या होता है? जो आउटर लेयर होती है सेल की, उसे हम एपिडर्मिस कहते हैं। एपिग्राम क्या होता है स्टूडेंट एपिग्राम का मतलब होता है कोई भी सेइंग जो बहुत ज़्यादा क्लेवर हो, ठीक है ना? उसे हम एपिग्राम कहते हैं। आप पढ़ सकते हैं अ पिटी सेइंग or remark expressing an idea in a clever and amusing way ठीक है ना? नेक्स्ट है स्टूडेंट आपका एपिग्राफ एपिग्राफ का मतलब क्या होता है? किसी बिल्डिंग पर या किसी स्टैचू और बुक पे कुछ इंस्क्रिप्शन ठीक है ना? कुछ लिखा हुआ जो होता है उसे हम एपिग्राफ कहते हैं। एपिलोग का मतलब क्या होता है स्टूडेंट जब कोई ड्रामा एंड हो जाता है या फिर किसी एपिसोड का जो अब एंड हो जाता है तो जो शॉर्ट पोएम ठीक है एंड में जो दी जाती है उसे हम एपिलोग कहते हैं ओके नेक्स्ट है स्टूडेंट आपका एपिसोड एपिसोड का मतलब क्या होता है? कोई भी इवेंट जो you know parts में आ रहा है, उसे हम एपिसोड कहते हैं। एपिसल का मतलब क्या होता है स्टूडेंट एक लेटर ठीक है?
एपिटाफ का मतलब क्या होता है? जो टूम पर जो लिखा जाता है, जो इंस्क्राइब करा जाता है, उसे हम एपिटाफ कहते हैं। इक्वेस्ट्रियन का मतलब क्या होता है? One who rides on horse back. Basically जो घुड़सवार होता है उसे हम इक्वेस्ट्रियन कहते हैं। नेक्स्ट is equilibrium, जो परफेक्ट बैलेंस की स्टेट होती है उसे हम इक्विलिब्रियम कहते हैं। इक्वाइन का मतलब होता है that which is related to horse, pertaining to का मतलब होता है related to horses. Okay, equinox का मतलब होता है जब दिन और रात इक्वल होते हैं। इक्विवोकल का मतलब होता है स्टूडेंट, बेसिकली जब कोई बात अपनी इस तरह से कहता है कि सामने वाले को कंफ्यूजन हो जाए। आपने एक वर्ड पढ़ा होगा स्टूडेंट एम्बिगुअस, राइट? आपने ये वर्ड पढ़ा होगा एम्बिगुअस, ओके। तो एम्बिगुअस का स्टूडेंट ये सिनोनिम ही है, ठीक है। जब एम्बिगुअसली कोई चीज़ बोली जाती है तो वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट करती है। नेक्स्ट वर्ड है इरेडिकेट। इरेडिकेट का मतलब होता है कि डिस्ट्रॉय कर देना, कंप्लीटली किसी चीज़ को ख़त्म कर देना। ओके, अर्गोफिल का मतलब क्या होता है? जिसे काम से बहुत ज़्यादा प्यार है, ठीक है ना। इरेटम का मतलब क्या होता है स्टूडेंट? राइटिंग में बहुत ज़्यादा जो एरर होता है या फिर मिसप्रिंट होता है उसे हम इरेटम कहते हैं, ठीक है। इरेटम क्या है स्टूडेंट? ये आपका एक सिंगुलर नाउन है। ओके, इरेटम आपका एक सिंगुलर नाउन है, इसका प्लूरल क्या हो जाता है? इरेटा। I hope आप लोगों को पता होगा। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं स्टूडेंट एरिनियस। एरिनियस का मतलब होता है गलत, रॉन्ग, इनकरेक्ट। ओके, नेक्स्ट है इजोटेरिक। इजोटेरिक का मतलब होता है स्टूडेंट जो बहुत कम लोगों को समझ में आता है, ठीक है। यहाँ पर ये चीज़ उल्टी तरह से बोली गई है, which is known by a few person. Okay, जो बहुत ही कम लोगों को पता है, ठीक है, which is known by a few, ठीक है। अ फ्यू आपने पढ़ा होगा ना, फ्यू, अ फ्यू या फिर the few. तो अ फ्यू का मतलब है बहुत ही कम लोगों को, यानी कि अगर हम कहते हैं कि ये बहुत ज़्यादा इजोटेरिक चीज़ है, यानी कि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, एस्पिनाज का मतलब होता है स्टूडेंट कि जो प्रैक्टिस होती है, स्पाइज जब लगा दिए जाते हैं, ठीक है ना, जासूस, उसे हम एस्पिनाज कहते हैं। इटर्नल का मतलब होता है स्टूडेंट जो कभी ख़त्म नहीं हो सकता, जिसकी ना कोई एंडिंग है ना कोई बिगनिंग है, ठीक है ना। नेक्स्ट है स्टूडेंट आपका एथिक्स। एथिक्स का मतलब क्या होता है? मॉरल प्रिंसिपल्स, जो नैतिक सिद्धांत होते हैं उसे हम एथिक्स कहते हैं। नेक्स्ट है स्टूडेंट आपका एथनोलॉजी। तो जो रेसेस की स्टडी होती है उसे हम एथनोलॉजी कहते हैं, या फिर आप कह सकते हो जो लोगों के जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं उनकी स्टडी को भी हम एथनोलॉजी कह सकते हैं, ठीक है ना। एटियोलेट का मतलब क्या होता है स्टूडेंट? जब किसी चीज़ को you know पेल बना दिया जाता है बाय एक्सक्लूडिंग लाइट, ठीक है ना, रोशनी के अभाव में जब कोई चीज़ पीली पड़ जाती है। एटिक्वेट का मतलब क्या होता है? Manners, behaviour. Okay, etymology का मतलब होता है जहाँ से कोई वर्ड निकल कर आया है, ठीक है, जो जहाँ से अगर कोई वर्ड डिराइव हुआ है तो उसकी स्टडी को एटिमोलॉजी कहते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए, ईओफेमिज्म। देखिए ईओफेमिज्म का मतलब क्या होता है, अगर आप अपनी बात किसी के सामने रखना चाह रहे हैं लेकिन आप चाहते हैं कि उस व्यक्ति को वो बात ज़्यादा ऑफेंड ना करे, ज़्यादा हार्श ना लगे, तो आप उसे इनडायरेक्टली या फिर बहुत ज़्यादा माइल्ड वे में उसको एक्सप्रेस करेंगे, तो जिसे हम ईओफेमिज्म कहते हैं, ठीक है ना। ओके, आई होप आपको समझ में आया हो। नेक्स्ट वर्ड है स्टूडेंट आपका यूथेंजिया। सी यूथेंजिया का मतलब क्या होता है, जब कोई व्यक्ति ऐसी डिजीज़ से सफ़र कर रहा होता है जो इनक्यूरेबल है, तो उसकी इच्छा से उसको मार दिया जाता है, ठीक है, यानी कि इच्छा मृत्यु। So that is euthanasia. Next is evacuate, जब लोगों को किसी प्लेस ऑफ डेंजर से सेफ्टी प्लेस पर ले जाया जाता है। नेक्स्ट इज ईव। ईव का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, ये शीप का फीमेल है। एक्सकर्शन का मतलब होता है एक शॉर्ट जर्नी होती है प्लेजर के लिए। एग्जाम्पलरी का मतलब एक्सट्रीमली गुड। एग्जाइल का मतलब होता है जब किसी व्यक्ति को उसी की कंट्री से निकाल दिया जाता है, एक्सपेल कर दिया जाता है, ठीक है, या फिर बैनिश कर दिया जाता है। वैनिश नहीं, बैनिश कर दिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है एग्जिट पोल, एक ओपिनियन पोल होता है अबाउट वोटिंग। ओके, नेक्स्ट है एक्सोनरेट, जब किसी व्यक्ति को किसी ब्लेम से, गिल्ट से या फिर किसी ऑब्लिगेशन से, ऑब्लिगेशन का मतलब होता है किसी रिस्पॉन्सिबिलिटी से फ्री कर दिया जाता है, उसे हम एक्सोनरेट कहते हैं। नेक्स्ट है एक्सपैट्रिएट, जब कोई व्यक्ति अपनी कंट्री छोड़ के किसी दूसरी कंट्री में रहने चला जाता है, उसे हम एक्सपैट्रिएट कहते हैं। एक्सपिएट का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, अमेंड करना, संशोधन करना, रिपरेशन। ओके, एक्सप्लिसिट का मतलब होता है जो स्पष्ट है, जो क्लियर है। एक्सपोज का मतलब होता है रिवील करना। एक्सप्रोप्रिएट का मीनिंग होता है जब किसी की प्रॉपर्टी को पब्लिक यूज़ के लिए यू नो अपने कंट्रोल में ले लिया जाता है। एक्विजिट, ओके, सो एक्सक्विजिट का मतलब क्या होता है, एक्सट्रीमली ब्यूटीफुल एंड डेलिकेट, तो उसे हम एक्सक्विजिट कहते हैं। नेक्स्ट है एक्सटांट। एक्सटांट क्या होता है स्टूडेंट, जो अभी भी एग्जिस्ट करता है और जो नोन है। एक्सटेम्पोर या फिर इम्प्रॉम्प्ट्यू। देखिए इम्प्रॉम्प्ट्यू का मतलब होता है अनप्लान्ड, एक्सटेम्पोर का मतलब क्या होता है, एक ऐसी स्पीच जो प्लान्ड नहीं है, ठीक है, या फिर presentation which is made without previous preparation. Next है एक्सटर्पेट। एक्सटर्पेट का मतलब होता है किसी को कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय कर देना, इरेडिकेट कर देना। ओके, एक्सटॉर्ट का मतलब क्या होता है, कोई भी चीज़ यू नो फोर्स से या फिर थ्रेट से या फिर अनफेयर मीन से ऑब्टेन की जाती है, अपने कंट्रोल में ली जाती है। एक्सटॉर्शनिस्ट, एक्सटॉर्शनिस्ट कौन होता है, जो किसी भी चीज़ को यू नो फोर्स से ऑब्टेन करता है, right, that is extortionist. Next है एक्सट्रीकेट। एक्सट्रीकेट का मतलब होता है स्टूडेंट जब आप किसी चीज़ को या फिर किसी व्यक्ति को किसी डिफ़िकल्टी से निकालते हैं, ठीक है, तो उसे हम कहते हैं extricate. So that's all in today session people. यही कुछ वर्ड्स थे आपके ई लेटर से। आई होप आपको ये सेशन पसंद आया होगा। अगर सेशन पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। Thank you so much.